का तो घर जिसका नहीं रहता है तो वो इंदिरा आवास के लेकर के मतलब सरकार से मांग भी करते तो वो कहता है कि मुखिया हमरा इंदिरा आवास नहीं दिलके या जकरा दिलके तो सीधे एक कल एक आदमी से हम मिले। आपका किस्त पैंतालीस हज़ार मिला ओकरा में डायरेक्ट जो है ना तीस हज़ार रुपया ले ललके। ओकर बाद फिर जो है ना दस हज़ार रुपया अलग से ललके यानी चालीस हज़ार रुपया आ तीन हज़ार रुपया फॉर्मा भरने यानी तैंतालीस हज़ार रुपया। और जब तीस हज़ार जखने लेवे लगले तो डायरेक्ट बोलले कि बोलो दादा अभियो मंजूर हो तीस हज़ार देबो तो ठीक है आ नहीं तो अभियो बोल दा राफ साफ।
हम्म हम्म।
तो ये सब मतलब क्या ऐसा?
हाँ ये ये चर्चा सुनने में आता है।
वो नहीं जानता होगा कि मुखिया जी के कौन कामा है और वो लड़ गया आपसे।
हाँ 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 अब देखिए जैसे आप
कि जैसे एक चलन में है कि पंचायत में विकास के लिए ब्लॉक स्तर के जितने भी पदाधिकारी जैसे बताया जेई हो गया सचिव हो गया ये लोग कितना चाहता है कि पंचायत में विकास चूँकि सुनते हैं लोग बताता है कि इसका परसेंटेज में बहुत मांग रहता है।
कि आदमी का आकांक्षा कुछ इस तरह है कि वो अधिकार से कुछ ज़्यादा चाहते हैं।
अच्छा अच्छा।
वो अधिकार से ज़्यादा चाहते हैं जो काम हाँ वो चाहते हैं।
नहीं होने का रहता है। हाँ।
जैसे फ़िलहाल आज का ही
नमस्कार आप देख रहे हैं pan media bihar। आज मैं आया हूं जमुई जिला के बरहट प्रखंड अंतर्गत नुमर पंचायत। और नुमर पंचायत के मुखिया जी का एक खासियत मैं बताता हूं। इनका उम्र इकहत्तर वर्ष है और ये रिटायर प्राप्त कर चुके हैं यानी सर्विस से रिटायर कर चुके हैं। लेकिन ये सेवा से रिटायर नहीं हुए हैं। इनके अंदर एक जुनून था जैसे बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं समाज में कि नौकरी प्राप्त किए नौकरी रिटायर किए उनका बेटा बेटी पैसा पेंशन मिल रहा है लेकिन अब हमको उससे कोई मतलब नहीं अपना जीवन जिएंगे। लेकिन इन्होंने एक रास्ता चुना समाज सेवा का और समाज सेवा के रास्ता के साथ साथ ऐसे सोचे कि क्यों ना मैं इलेक्शन मुझे लोग कितना चाहते हैं और समाज में कितना मेरा प्रभाव है इसको आजमाने के लिए यहाँ की जनता ने इन्हें बहुमत दिया और अभी वर्तमान मुखिया हैं। तो आइए इनसे जानते हैं इनका परिचय और क्या उद्देश्य था इन मुखिया में आने का और इनका मतलब एक मॉडल पंचायत बनाने का क्या योजना है इनके पास और अभी तक इन्होंने कितना कार्य किया है क्योंकि प्रथम बार बार मुखिया बने हैं। तो सबसे पहले इनका परिचय जानते हैं। सर अपना परिचय बताइए।
नमस्कार मैं दामोदर पासवान नुमर पंचायत मुखिया। हमारा मिशन समाज सेवा का था।
हम्म।
हम मुखिया के द्वारा हम सोचे कि अगर मुखिया के द्वारा जाएँगे तो हमारे पास कुछ पावर मिलेगा और नहीं पावर मिलेगा तो हम परिचित होंगे सबसे सबसे लगाव होगा तो हम उसका साथ देंगे।
हम्म। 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 न- ऐसा होता है कि मतलब सेवा कर रहे हैं अब पावर में नहीं है तो कोई वैल्यू नहीं देता है समाज में ऐसा भी होता है है ना?
कुछ नहीं हो। हाँ। हाँ एक चीज़ और मैं बोलना चाहूँगा 2016 का मुखिया चुनाव में हम लड़े, हमें सफलता नहीं मिली, लेकिन हाँ हमें सबसे बड़ी सफलता मिली कि यहाँ के जो भी हमारे नुमर पंचायत के जनता थे, उन सबों से जान पहचान हुआ और उन सबों से जो मेरा वार्तालाप हुआ, उनका जो हम सहयोग किए या वो हमको सहयोग किए तो इससे उन लोगों को लगा कि नहीं भाई ये आदमी जो है दामोदर पासवान, ये हम लोगों को हर दुख सुख में साथ रहेगा।
हम्म। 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 हम्म।
हमारा साफ़ कहना था कि देखिए भाई, हम अपने से कुछ नहीं दे सकेंगे, जो आप लोग दीजिएगा वही हम देंगे, और अगर मुखिया हो जाते हैं तो जो सरकार देगी वो हम देंगे।
हम्म। वही हम हम्म। हम्म। चलिए तो प- पंचायत में कितना पैसा खर्चा कर रहा है सर?
देखिए वो तो हमारा इनके पास रहता है, वो सचिव के पास पूरा ब्यौरा, लेकिन पंचायत में जो भी पैसा आ रहा है उसको पंचायत के विकास के लिए जो होना चाहिए उसमें काम कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
रही काम की बात, तो मेरा पहला उद्देश्य रहा गांव की सफाई, क्योंकि ये गांधी जी का पहला मिशन रहा है और हम गांधीवादी हैं भी, कांग्रेस से जुड़े हुए हैं, हम कांग्रेस से जुड़े हुए हैं।
अच्छा। अच्छा मिशन है। हाँ। अच्छा अच्छा। यानी कांग्रेसी नेता हैं।
हाँ
अपने पंचायत में शौचालय कितना परसेंट काम हो चुका है?
देखिए, शौचालय का अभी कोई खास अवसर नहीं हुआ है, लेकिन हमारा जो प्रायोरिटी है हम उसको करते हुए जा रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और रही जो सफाई का एक डब्ल्यू पी यू होता है, हम अपने प्रखंड में सबसे प्रथम बनाए और वो लगभग साल भर पहले बन के तैयार है और वहाँ कार्य भी चल रहा है।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
और वो लोगों का जो साफ सफाई का काम होता है, हम अपने तौर तरीका से बीच बीच में उसका निरीक्षण भी करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
गांव में सामुदायिक भवन है तो जो उसका तरीका है, मॉडल है, पिछला जो सब था उसको हम नए तरीका से बना रहे हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा आपके पंचायत में क्या वार्ड है?
तेरह वार्ड है,
और आंगनबाड़ी क्यों चलता है?
आंगनबाड़ी हर हर वार्ड में है।
हर वार्ड में चलता अच्छा तो मैं लोग भी जानता है मुखिया जी हैं मुखिया जी लेकिन मुखिया जी करते कौन कौन काम है इसके इसके विषय में बताइए।
हम्म। देखिए, मुखिया जी के अंदर में देख रेख का काम है, जितना भी काम है वो सचिव के द्वारा होता है। जैसे नदी, ये नाला हुआ, नाला मरम्मत हुआ, नाला का नया निर्माण हुआ, ये आपका
हम्म। हम्म।
ये प्रधानमंत्री आवास हुआ, ये सब का अपना अपना डिपार्ट है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मुखिया का काम विकास का है और हर जो उनका ये स्टाफ है उनको क्या बोला जाए, जैसे पंचायत सचिव हुआ, जेई हुआ, हाँ हाँ जेई हुआ, जो हाँ जो सरकारी कर्मचारी सब है उनको देखना कि उनका काम कहाँ तक चल रहा है।
हम्म। अच्छा अच्छा जनप्रतिनिधि अच्छा जितने भी पदाधिकारी। हम्म। अच्छा एक चीज और चलन में है कि पंचायत में विकास के लिए ब्लॉक स्तर के जितने भी पदाधिकारी जैसे बताया जेई हो गया सचिव हो गया ये लोग कितना चाहता है कि पंचायत में विकास चूंकि सुनते हैं लोग बताता है कि इसका परसेंटेज में बहुत मांग रहता है।
नहीं देखिए, एक बात आपसे हम साफ बोल देना चाहेंगे
हम्म। हम्म। हम्म।
कि खट्टे अंगूर कौन खाए,
अच्छा अच्छा।
क्योंकि हम शुरू से पब्लिक से जुड़े हुए हैं, वहां पर थे तो जो वर्कर था उससे जुड़े हुए हैं। होता क्या है कि आदमी का आकांक्षा कुछ इस तरह है कि वो अधिकार से कुछ ज्यादा चाहते हैं,
अच्छा अच्छा।
वो अधिकार से ज्यादा चाहते हैं। जो काम मैं एक वाकया बता रहा हूं, हमारा वार्ड नंबर एक से एक आदमी आए और बोलने लगे कि मुखिया जी हम आपके लिए कितना परिश्रम किए, वोट दिए, हमारा चापाकल आप नहीं दे रहे हैं।
हम्म। हम्म।
वो बहुत बोले, उनका बात सुने, प्यार से सुने, प्यार से समझाने की कोशिश किए, तो जो उनका ये उसको क्या बोला जाएगा, हाँ उग्रता था, वो धीरे धीरे शांत हुआ।
हम्म। तेवर उग्रता अच्छा। हम्म।
हमने देखिए
हम्म।
चापाकल मुखिया के प्रायोरिटी में नहीं है,
अच्छा चापाकल मुखिया जी नहीं देते हैं।
नहीं दे सकेंगे।
हम्म।
रही बात अगर आपका दूसरा कोई काम है वो हम हमको बताइए, हम उसको कोशिश करके करेंगे।
हम्म। हम्म। तो यही बात है वो नहीं जानता होगा कि मुखिया जी के कौन कामा है और वो लड़ गया आपसे।
हाँ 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 अब देखिए जैसे अभी आप कार्य के बारे में बोलते हैं तो हमारे एकदम छोटा छोटा काम है जिसके ओर आदमी को ध्यान देना सबसे पहले जरूरी है।
हम्म।
हमारा आंगनबाड़ी चलता है, वहां पर हम प्रायः अपने आदमियों से बोलते हैं कि देखो ये मत वहां सोचो कि हमारा घर का आदमी है वो चलो जैसे चल रहा उसे चल रहा, उनको समझाने की कोशिश करो कि अब हमारे बच्चे सही हो। अभी आप कार्य के बारे में बोलते हैं तो हमारे एकदम छोटा छोटा काम है जिसके ओर आदमी को ध्यान देना सबसे पहले जरूरी है। हमारा आंगनबाड़ी चलता है, वहां पर हम प्रायः अपने आदमियों से बोलते हैं कि देखो ये मत वहां सोचो कि हमारा घर का आदमी है वो चलो जैसे चल रहा उसे चल रहा, उनको समझाने की कोशिश करो कि अब हमारे बच्चे सही होंगे तो बड़े होंगे तो सही बनेंगे, और अभी से ढिलाई कर देंगे तो गलत होगा। जहां स्कूल है वहां जाते हैं, उनसे साफ शब्दों में बोलते हैं कि बच्चे पर ध्यान दीजिए।
यानी मुखिया जो है शिक्षा के प्रति भी पंचायत में जो स्कूल चल रहा है उसको भी देख रेख करना है।
हाँ मुखिया का काम ही है विकास में सहयोग करना।
हम्म? अच्छा एक बात और प्रश्न आ रहा है कि जैसे मतलब मुखिया जी कभी ऐसा हुआ है कि स्कूल के जितने भी पंचायत में जितने स्कूल हैं, हाई स्कूल है, मिडिल स्कूल है, प्राथमिक स्कूल है, इसके हेड मास्टर को बैठा करके एक मुहिम मतलब बैठा बैठक करके अति लेना, जायजा लेना कि आपके स्कूल का क्या है और हमको पंचायत एक मॉडल पंचायत जब बनाना है तो शिक्षा सबसे बड़ी जरूरी है। तो क्या ऐसा कभी अपने जीवाती कार्यकाल में बैठक करवाए हैं क्या?
सबसे बड़ी ना देखिए हम बैठक नहीं करवाए हैं लेकिन हम प्रत्येक स्कूल में बीच बीच में जाते हैं और उसको निरीक्षण बोलिए या आपसी सहयोग का भावना बोलिए आपसी विचार से उनको प्रेरित करते हैं कि ताकि उनको ये नहीं लगे कि हमरे ऊपर दबाव बनाता है।
हम्म। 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 हम्म।
मैंने हम प्यार से समझा के उनसे काम लेना चाहते हैं और हद तक ले भी रहे हैं और शिक्षक लोग हमसे खुश भी हैं।
चलिए अच्छा एक और है, ज़्यादातर एक गरीब का तो घर जिसका नहीं रहता है तो वो इंदिरा आवास के लेकर के मतलब सरकार से मांग भी करते तो कहता है कि मुखिया हमरा इंदिरा आवास नहीं दिलके या झगड़ा दिलके तो सीधे एक कल एक आदमी सब मिले आपके पंचायत पैंतालीस हजार मिला, ओकरा में डायरेक्ट जो है ना तीस हजार रुपया ले ललके, ओकर बाद फिर जो है ना दस हजार रुपया अलग से ललके, यानी चालीस हजार रुपया, आ तीन हजार रुपया फॉर्मा भरने यानी तैंतालीस हजार रुपया। और जब तीस हजार जखने लेवे लगले तो डायरेक्ट बोलले कि बोलो दादा अभियो मंजूर हो तीस हजार देबो तो ठीक है, आ नहीं तो अभियो बोल दा राफ साफ।
हम्म, हम्म।
तो ये सब मतलब क्या ऐसा?
हाँ ये ये चर्चा सुनने में आता है।
हाँ। हम्म।
तो देखिए हम उस तो देखिए हम उसको तो रोक नहीं सकते हैं लेकिन अपने स्तर पर हर एक वार्ड में जाके सबको बोल दिया गया है कि भाई आप एक पैसा किसी के नहीं दोगे अगर कोई मांगता है तो आके बताइएगा।
हम्म। हम्म।
और वो जो लिस्ट है जो लोग को मिले मिला पैसा और मिलेगा उसके लिस्ट को देखते हुए हर जगह हर घर में जाके बोलिए जिसका जीता जागता प्रूफ आप एक नंबर वार्ड में जाके पता कर सकते हैं कि कुछ आदमी को बोला जा रहा था कि भाई तुम्हारा ये कमी है या वो कमी है हम देखे था कुछ कमी था उसमें उन लोग को समझाए वो पेपर उसको दिया और उसको मिला।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो एक नंबर में समझाने के नाते हमरा लगभग ये विचार हर वार्ड में गया और हर जगह बोला गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ एक चीज और सुनने में आता है
हम्म।
कि कुछ आदमी बोलता पैसा देंगे नहीं तो होगा कैसे, और वहां पर वो पैसा then लेन कर।
हम्म। हम्म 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 पैसा देता है।